Bhushan jewellers.
धर्मशाला के तपोवन स्थित विधानसभा परिसर में 19 से 23 दिसंबर तक हो रहे शीतकालीन सत्र के लिए सत्ता पक्ष और विपक्ष सोमवार को रणनीति बनाएंगे। मंगलवार से शुरू हो रहे शीतकालीन सत्र के दौरान सत्ता पक्ष और विपक्ष एक दूसरे को घेरने का प्रयास करेंगे। सत्ता पक्ष एक साल की उपलब्धियों और विपक्ष कांग्रेस सरकार की गारंटियों पर अपने मुद्दों को धार देगा। कई संगठनों ने भी विधानसभा का घेराव व प्रदर्शन करने की चेतावनी दी है। इन दिनों केंद्रीय विश्वविद्यालय धर्मशाला के निर्माण का मुद्दा काफी गरमाया है। ऐसे में विपक्ष इस मुद्दे को भुनाने की कोशिश भी कर सकता है। कांग्रेस विधायक दल की बैठक सोमवार को मिनी सचिवालय धर्मशाला में होगी। इसमें सत्ता पक्ष सरकार की उपलब्धियों व आंकड़ों के साथ बात रखने की रणनीति बनाएगा। सरकार की भविष्य की योजनाओं को भी यहां बल दिया जाएगा। इधर भाजपा विधायकों की बैठक सोमवार देर शाम धर्मशाला के एक निजी होटल में होगी। विधानसभा के शीतकालीन सत्र को लेकर पुलिस ने ट्रैफिक प्लान तैयार कर लिया है। यहां पर सुरक्षा व्यवस्था बनाए रखने के लिए 1200 पुलिस जवान तैनात रहेंगे। Bureau report, ENTV।